हाई अब्रोण, उलकम तो मैं चैनल, आज मैं आप लोग किसा शेया करने वाली हूँ देखू कॉन शर्ट, तो चलिए इस कहाने को शुरू करती हूँ तियांग, किसे आदमी को रूम में बंग करके रखा था और उसको मारनी की ध्यमकी दे रहे थे उस आदमी ने कहा मैंने तुम्हें डैट को नहीं मारा है, वह मारनी के लिए गया था लेकिन इससे पहले कि मैं उसको जान से मार देता, किसी ने उसको बचा का अपने साथ लेकर गया वो कौन था मुझे नहीं पता, त्यार ने कहा कौन है वो, कही मुझे से बाचने के लिए जूट तो नहीं बोल रहा तो उस आदमी ने कहा नहीं मैं सच बोल रहा हो, मिस्टर आयम को मैंने नहीं मारा है, मैं उनको मा नहीं वाला था मैं सच कहा था, मैंने बहुत कोशिश किया था, लेकिन मैं उनको जान से नहीं मार पाया, उस लाइकिन उसको बचा लिया, त्याग ने कहा कौन लाका, कहा रहता है वो, तो उसने कहा मैं नहीं जान तो मैंने कहा न, मैंने उसकी फेस नहीं देखा है, इससे पहले कि हम लोग उ तुम मुझे यहापा लेकर आए, त्यांग पिलिस मेरे जान मतलो, मुझे शोर दो, त्यांग ने कहा खरना तुझे क्या लगा, मैं तुझे इतनी आसनी से छोर दूँगा क्या, एक एनी के बाद त्यांग नो इसकी माथे बार गोली चला दिया और उसको मार डाला, और अपनी दादाजी के लिए जनकुग से शादी किया, जनकुग त्यांग की इंतिजर कर रहा था, जनकुग ने मन में कहा, मैं इंतिजर क्यों कर रहा हो, जबकि मुझे पता है, उसने मुझे कॉन्टक्ट मेरेज किया है, वो घर आए या ना आए, इससे मुझे क्या, लिकिन मुझे इसकी इतना चिंता क्यों हो रहा है मैं इसके बाड़ में इतना क्या सोच रहा हूँ यहाँ पार त्यांग वो जनकुक के पास आने ही वाला था फिर त्यांग ने सोचा मैं इतनी जलबाजी क्यों कर रहा हूँ मुझे इसके पास जाने के लिए इतनी जलदी क्यों करना इसे भी इशाधी कॉंटक मेरेज है जो सेब दादोजी को खुश करने के लिए था एक एते त्यांग जैसे रूम में इंटर काता है जंकुक को बेट पर बैठा हुआ देखकर त्यांग जंकुक को देखते रह गया जंकुक बहुती क्यूट लग रहा था जंकुक वो क्यों क्यों आये हो कहा गये थे तुम और तुम्हें आने में इतना लेट क्यों हो गया त्यांग ने कहा क्या अब मुझे तुमसे कहना पड़ेगा क्या कि मैं कहा से आ रहा हूं और मुझे क्या करना है क्या नहीं जनकों ने कहा तुम्हें फेस पर छोट लगी है त्यांग ने नो मुझसे शादी कर लिया, अब तुम्हें जो भी चाहिए होगा, मैं तुम्हें दूँगा, तुम बस अपने काम से मतलब रखा करो, मुझसे ऐसे बे तुका, कुशे मत किया करो, ठीक है, जनकुक तियांग से कुछ नहीं कहता है, जनकुक खुछ से कहता है, उसने सही तो क मुझे पैसे से मतलब होना चाहिए, मैं अभी न, कितना पागल हो, मुझे इसके बार में सोचनी की कहसरत है, मैं सोचाता हो, लेकिन तियांग हुआ शुम जानी ही वाला था, जनकुक ने तियांग की कप्र में खुन देखकर, वो कुछ बोलनी ही वाला था, उसके बार जनक कर रहा था, उसकी बोडी पर पहुसे खून लगा हुआ था, कप्रे निकल कर एक सेट पर रख देता है, और तियांग अपनी फेस को पानी में रगाने लगता है, तियांग ने कहा इनिशन जाता क्यों नहीं, उसके बाद तियांग खुद को देखर कहता है, मैंने खुद को क्योंकि मैं चाहता हो, आप मुझे हमेशे हेट करें, मैं आपको बचा नहीं पाया डैट, मुझे आथ के लिए बहुत ही रोना आ रहा है, मैं क्या करो, तियांग जोर जोर से रोना चाहता है, लेकिन जनकुक सुन लेगा, इसलिए तियांग रोना नहीं चाहरा था, लेकिन Heartless Markvaking क्यों रोएगा वो तो लोग को रुलाता होगा वो इतनी कर्भी बाते जो कहता है वो इसकी बातों को सुनका ही लोग रोने लगता होगा लेकिन जनकुक जब द्यान से सुनने लगा तो जनकुक ने सुना कि तियांग रो रहा है जनकुक वो दर्वाजे पर नौक करते हैं क्या तुम रो रहे हो तियांग कुछ नहीं कहता है जनकुक ने कहा क्या हुआ तुम ठीक तो हो ना क्या तुम रो रहे हो तियांग ने कहा तुम बाहर से इतना शोर क्यों कर रहे हो जाओ जाकर सोजाओ तुम्हें इतना सोचने की क् मैं सच में तुमारी हस्बन नहीं हूँ, हमारी शादी बस कॉंटाक के लिए हूआ है, हमारी कॉंटाक मेरेज है, तो इतना फॉर्मलिडी काने की कोई ज़रत नहीं, मैं ठीक हूँ, जाकर सो जाओ, जनकु जाकर सो जाता है लेकिन उसको नीन नहीं आ रहा था, उसके बाद ज का तियांग कहता है, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, जनको ने कहा मैं खाना बना रहा हूँ, क्यूँ, तुम ऐसे क्यूँ पूछ रहे हो, तियांग ने कहा मुझे अच्छा लग रहा है, तियांग ने कहा ठीक है, मैं तुमे इसके लिए पैसे दे दूँगा, जनको ने कह तियांग तुम्हें इतने heartless और इतना rude क्यों हो मैंने थोड़ी कहा कि मुझे खाना बनने के लिए पैसे चाहिए तियांग ने कहा चाहिए तो होगा ना क्यों तुम्हें नहीं चाहिए क्या ठीक है जनको ने कहा मुझे पैसे चाहिए मैं पैसे के लिए सब कुछ करता हो तो जनको को क्या चाहिए? तो ग्यानपा को देखा जनको ने कहा तियांग मुसे पूछ रहाता है कि मुझे कितने बच्चे चाहिए? ग्यानपा ने कहा तुम दोनों भी ना अभी से ही शुरू हो गए? हाँ मुझे यही कहना था, मैं यह बोल नहीं वाला था, मुझे जल्दी से परददा बना तो, तियांग, जनकुक, तुम लोग मुझे परददा बनाओ गे ना, और दे नहीं होना चे, देखो आज सही शुरू हो चाना, तियांग ने कहा गयनपा, आपको इन सारे चीजों के बार में नहीं सोचना चे, अभी अभी तु शादी क्या है, अभी हम दोने क लाइब को एंजय भी करना है, हमें तो कुछ सालों तक बेबी नहीं लेना है, मैं तो बस ऐसी मज़ा कर रहा था, क्यों जनकुक मैंने सही कहा न, आप जनकुक खुदी एक बच्चा है, उसको बच्चा नहीं करना है अभी, जनकुक ने कहा गयनपा, तियांग ने सही कहा है मुझे भी पढ़ना है तो ग्यानपा ने कहा जनकुक ठीक है अगर तुम ऐसे कहते हो तो मैं तुम पर पेशा नहीं डालूँगा लिकिन अगर तुम्हारा मन करे तो अभर मुझे परददा जबूर बनाना जनकुक बहुत ही शाय हो जाता है तुम दोनों मेर सामने शुरू मत हो जाना मैं तुम दोनों के सामनों क्या भूल गय हो तुम दोनो जनकुक ने कहा जनकुक क्यों न हम दिनों बाहर टहलने के लिए चले ग्यानपर ने कहा चंगू ए तो बहुत ही अच्छा रहेगा मैं बहुत दिनों से बाहर नहीं गया हूँ तियान ने कहा चंगू तुम्हें इतना सब कुछ करने की जुरत नहीं मुझे पता है तुम्हें सब कुछ क्यों कर रहे हो ताकि तुम मुझे हर चीज के लिए पैसे मांग सको लेकिन मुझे नहीं लगता है तुम्हें सब कुछ करने की सुरत है फिर भी तुम आज जो भी करते हो लिख कर रखना मैं उन सारी चीजों के लिए तुम्हें पैसे देदूँगा उसकी यान की पास जाकर उस पर करते हैं कहा तो गैनपर ने कहा तियान तुम दोनों फुस पुसाना बंद करो मैं बहुत ठक गया हूँ मैं अपनी रूमें जा रहा हूँ चंकुक तुम जब फिरी हो जाओगे मुझे कह देना मैं तुम्हें से बहार जाओंगा ठीक है चंकुक ने कहा ठीक है गैनपर चंकुक फोन पा बात एक कर रहा था डॉक्टर और कितनी पैसे लगेगे डॉक्टर ने कहा चंकुक और बहुत सरे पैसे चहिए तुम इतने सारे पैसे कहा से लेकर आओगे और मुझे ए समझ में नहीं आ रहा तुम है तो एक कुछ लगता भी नहीं है तुम इसके लिए इतना कुछ क्यों कर रहे हो तुम है तो कोई फैमिली मेंबर भी नहीं है तुम एक अजनाबी के ने इतने सारे पैसे कहा से लिकर आ रहे हो और मैंने सुनाए कि तुमने शादी भी कर लिया तुमने किसे शादी के है जनकुक तेखो मैं इतना सब कुछ इसलिए पूछ रहा हूँ क्यों कि मैं तुमें जानता हूँ तुम बहुत ही अच्छे लड़के हो मैं नहीं चाहता हो तुम किसी मुसिबत में फस जाओ जनकुक ने कहा डॉक्टर फिक मत कीजे मैं पैसे एकटा करके आपको दे दूँगा प्लीज उनका इलाज़ करना बंद मत कीजेगा मुझे उनको बचाना होगा उनको होश में लाना होगा मुझे पता लगाना है कि वो कौन है और कहा रहता है मैंनों उनका जान बचा है उनको कोई मारना चाहरा था डॉक्टर ने कहा जनकुक तुम एक अजड़ना बीकिन इतना कुछ कर रहे हो तुमारा भला हो डॉक्टर नों उनको बहुत सार बलेसिंग दिया यहापा त्यांग शाम को घाल लोटने के बाद जंकों को फोन पर बात ही करते हैं देकर खेता है वो किसे इतनी बात ही कर रहा है उसकी शेकल देकर साब पता चल रहा है कि वो बहुत ही जिदा सीरियस है किसे बात कर रहा होगा मुझे पता लागाना होगा उसकी बाद त्यांग ने खुद से कहा मैं उसकी बार में क्यों पता लागाओ वो किस से भी बात करे मुझे क्या हमने बस contact marriage किया है वो थोड़ी मेरी husband है मुझे इसके बात में नहीं सोचना चाहिए मुझे आपने काम पर मतलब रखना चाहिए जैसे कि मैं उससे कहता हो लेकिन फिर भी मुझे नहीं पता मैं उसके बार में इतना क्यों सोचता हो मुझे उसके बार में इतना नहीं सोचना चाहिए मैं बहुत ही जदा पागल होने लग गया हो उसके लिए मुझे उसके बाए में कम सोचना होगा कई में उससे पसंद और त्यांग रूचाता है त्यांग को एक कॉल आ जाता है उसके बाद जह अपने त्यांग से कहा त्यांग, मैंने कुछ पता लगाया है तुम्हे रेट जिन्दा है, एस सच है तुम्हें रेट की लाश कहीं पर भी नहीं मिला और तियांग जितना मुझे पता चला एक अनात लर्का है जिसने तुम्हें रेट को बचाया है लेकिन वो तुम्हें रेट को लेकर कहा गया वो कहा रहता है मुझे कुछ भी नहीं पता उसकी एडेस कहीं पर भी नहीं मिल रहा है पता नहीं, वो कहा चुप गया होगा और वो कौन है, कैसा दिखता है उसका नाम कहे कोई कुछ भी नहीं जानता है बस उसकी एक picture देखा है मैंने जो मार्क्स पैना हुआ था और हुडी पैने हुए थे उसकी शकल नहीं दिख रहा है लेकिन अगर तुम उसको देखकर पैचान सको तो तुम्हें मैं पिक्चर सेंट करता हो तियांग ने कहा ठीक है वो इसके बाद तियांग पिक्चर देखता है और वो आश्रूम आ जाता है उस पिक्चर के बाद में सोच रहा था तियांग ने कहा पता नहीं क्यों मुझे उस पिक्चर को देखकर ऐसा लगता है कि मैंने उसको देखा है लेकिन कहा मुझे याथ क्यों नहीं आ रहा उसकी शकल किसे मिलता है उसकी शकल थोड़ा सा ही दिख रहा है लेकिन इतना सा देखकर ही मुझे उसको बहुत ही अपना सा लग रहा है इतना अपना सा क्यों लग रहा है कौन हो सकता है वो और उसने में डेट की जन क्यों बचाया है उसका क्या मकसद है उसने में डेट को कहा लेकर गया यहापा जनकुग, वो वाशुम जाने वाला है, उसने नौक किया, तियांग नहीं सुना, क्योंकि वो ध्यान में सोच रहा था, जैसे ही जनकुग फिर से नौक करता है, तियांग का ध्यान तूटता है, और तियांग ने कहा क्या हुआ, तुम नौक क्यों कर रहे हो, मुझे गवशुम जाना ना है बहुत ही इमार्जेंसी है, प्लीस बहार निकलो. त्याँ ने कहा मैं अभी नहीं निकल सकता, मुझे आने में दौर से लीड हो जाएगा, दौर से इनतिजार करो. जंकुम ने कहा त्याँ मुझे इनतिजार नहीं होगा, प्लिस बाहर आजो उसके बाद तियांग पाच मीड़ के अंदर बाहर आजाता है तियांग के बाहर आते ही जंकुक अंदर आजाता है तियांग ने कहा इतनी क्या जल्दी है जंकुक तियांग से बिना बहस की ही अंदर आजाता है यहाँ पाद तियांग कहता है उसको क्या हो चनको ने कहा तियांग, तुम्हें मेरी फिकर की होने लगा, जब मैं तुमसे पूछता हूँ, तुम मुझे कहते हो क्या, जो मैं तुमसे कहूँ, हमने कॉन्टेक्ट मेरेच किया है, तो तुम्हें इतना कॉर्मलिटी काने की कोई सुरत नहीं, बैसे भी, मैं ठीक हूँ, बस ऐसी थुरह सा मुझे पेट में घरबाई लग रहा था, और कुछ नहीं, तुम मुझे की बता रहे हो, मुझे जानने की कोई शुक नहीं, जनको ने कहा कुछ दे पहली तो तुमने उसे पूछा था, तुम्हें क्या पता था, कि तुम्हें कुछ भी नहीं हुआ है, जनको तुम क्या चाहते हो, कि मुझे कुछ हो जाए, मैं मर जाओ, तुम्हें की लिपर फिंगर रखते हैं, ए बात दुबा मत कहना, मैंने पहली अपनी डेट को खो दिया है, वो कहा मैं नहीं जानता हो, मैं तुम्हें नहीं खोना चाहता हो, जनको त्याइग की मुझे निकला ह गलती से, जनको ने कहा गलती से, हाँ हो सकता है, तुमने गलती से ही कह दिया होगा, बना तुम क्यों कहोगे, हमने तो कॉन्टेक्ट मेरिच किया है न, गैनपा, बाहर से सुन लेता है कहता है, कॉन्टेक्ट मेरिच, इसका मतलब तुम दोने मुझे धोका दिया है, आखे तुम दोने की हिमद भी कैसी हुआ, कि मुझे धोका देनी की, तुम दोने सोचा भी कैसे, कि तुम दोने मुझे धोके में रखोगे तियांग, तियांग ने कहा गैनपा ऐसी कोई बात नहीं, वो तुम बस ऐसी गलती से निकल गया, गैनपा ने कहा तियांग और कितनी जूट और मैंने तुम्हें इतना प्यार दिया, तुम पर इतना भरसा किया, और तुम, तुम पैसे के लिए शादी क्या है, मुझे क्यों ने कहा, मैं तुम्हें पैसे दिता, लेकिन तुमने मुझे दोके में क्यों रखा जनको, आके तुम ऐसे कैसे कर सकते हो, तुम्हें पैसे की क चाहता हो, मुझे आप से कोई बी बात नहीं चुपाना है, और नहीं चोट पहुँचाना है, मेरे पास मेरी फैमिली नहीं है, उनकी पास तो उनकी फैमिली होगा ना, मुझे बस उनको बचाना है, उनको बचाने के लिए बहुत सरे पैसे चाहिए, जो मेरे पास नहीं है, मैं अनात हो ना, और मुझे इन पैसों के लिए तियांग से शादी करना परा, जब मैंने नियूज में देखा, कि वो शादी करने के लिए कॉंटाक मेरेज करने वाला है, और जो उनसे कॉंटाक मैरेज करेगा, उन्हें बहुत सरे पैसे देंगे, और मुझे पैसे की जुरूरत था, तो मैंने उनसे कॉंटाक कर लिया, ग्यैन पा को जैसे पता चला, जनकुल sometime में तियांग से शादी इसलि nên किया है, ताक तुम तियाग की सिर्फ कॉंटक में इसमरी हद में नहीं हो मैं तुम दोने की शादी सच में करवाने वाला हो तियाग ने कहा ग्यानपा मुझे शादी नहीं करना है मुझे शादी में कोई इंटरेस नहीं आपको पता है मुझे शादी में भरसर नहीं है मैं नहीं चाहता हूँ चीज से मैं शादी करूँगा उसका नाध्यान रखने की विए से उसकी जान चला जाया जैसे कि मेरी डैड ने मेरी मॉम की ध्यान नहीं रख पाया जब मों पैडनेर थे और मेरी मॉम बिमार हो गया उसके बाद धीर धीर और बिमर होने लग गया और उनकी मौत हो गए मुझे उनको तो खोरने में बहुत ही दुख पहुचा लेकिन मैं आपनी नई पाटना को खोतो हुए नहीं दिख सकता हूँ मुझे और किसी को खुद से अलग नहीं करना है गयांपा ने कहा ठीक है तुम्हें जो करना है तुम बो करो लेकिन जनकुक यहां से कहीं नहीं जाएगा मैं उसको यही परी रखूँगा आपसे बो भी मेरी गयांसान है और जनकुक चलो मुझे हॉस्पिटल लेका चलो जनकों ने कहा गैनपा आपको हास्पिल जाने की क्या ज़रत है गैनपा ने कहा मैं जाना चाहता हूँ और देखना चाहता हूँ कि वो कौन है जिसको बचाने के लिए तुमने इतनी बड़ी इक्स लिया है एक माफया से शादी का लिया जिसके पास दिल नम का कोई चीज़े नहीं वो इतना हार्टलेस और रूड है चलो मेरे साथ जनकों की हाथ पकार कर उसकी गैन पर जाने लगा ट्याएंग को इसकिप करते है त्याएंग जनकों के सामने घुटने टेक कर बैठा हुआ था और उसे शादी के लिए पूछ रहे थे और उसे मापी मांग रहा था और उपर से ये भी बोल रहा था मैं तुम्हें हमेशा खुश आखूंगा और मैं तुम्हें इतना सदा पयार दूँगा कि तुम सोच भी नहीं सकते हो मैं इतना हार्टलेस था निकिन फेवी मेरे पास भी एक दिल है मुझे नहीं पता था जो तुम्हें लिए धराखता है और तुमने इतना बड़ा काम कर दिया कि मानो कि मैं तुम्हें सामने अपने साच जुकाने के लिए भी त्यार हो जन्कुग जन्कुग ने त्यांग से कहा ऐसा मत करो मैंने कुछ भी नहीं किया है मुझे थोड़ी पता था कि यह तुम्हारी डाड है मैं तो बस उनकी जान बचाना चाह रहा था तियांग ने कहा जनकुक तुम नहीं जानतो तुमने कितने बड़ी काम किया है तुमने मेरी डैट की जान बचाया है जनकुक जनकुक किसे और कर नहीं आरेम की जान बचाया है जो तियांग की डैड है Mr. Kim ने कहा जनकुक तुम नहीं जानतो तुमने मेरी बेटे को बचाया है और त्याइंग की डैट को उस दिन गैनपा जनकुक के साथ त्याइंग भी होस्पिरल गया हुआ था और जब त्याइंग और गैनपा ने आरेम को देखा तो उन दोने के आखों में आसु आ गये और त्याइंग जनकुक को देखता रह गया कि उसने उसकी डैट के लिए उससे कॉंटेक्ट मेंच किया है जो उसका कुछ लगता भी नहीं है इक हार्टलेस माफिया से शादी गया त्याइंग के आखों में आसु आगया था जनकुक को गले लगाने के मन कर रहा था लेकिन तब वो कुछ नहीं किया अपनी डैड को गले लगाते हैं कहा डैड अब जिन्दा हो आपका शुक्रिया अब जिन्दा हो इसलिए आरेम की होश आया था तो आरेम ने कहा तियांग मेरा शुक्रिया मत करो जनकों की शुक्रिया करो अगर बो नहीं होता तो मैं जिन्दा नहीं होता इस चोटे से प्यारे से लगकी के लिए मैं आप जिन्दा हो तो तियांग ने जनकुक का शुक्रिया किया उसके बाद ग्यानपा तियांग से कहता है कि आप भी तुम उसे शादी नहीं करना चाहोगे उसके बाद तियाग ने जनकुक से शादी करने के लिए मान गया लेकिन तियाग ने कहा जनकुक को मुसे शादी करना भी है नहीं मैं जनकुक से पूछना चाहता हू गैनपा ने कहा तुम खुदी उसे क्यों ने पूछ लेते हो उसके बाद तियांग जनकों के सामने घुटने टेक कर उसे शादी के लिए पूसता है तो जनकों ने हा कर दिया आज दोनों की शादी हो गए, दोनों साथ में बहुत ही खुश है तोनों की आज ओडिंग नैट है जनकों, बेट पा लेटा हुआ था तियांग जनकों की हाथों को बेट के साथ कस्की पकर के रखा था जनकों ने कहा तियांग बस करो, मैं बहुत थक गया हूँ, मुझे बहुत ही पेन हुडा है तियांग ने कहा बेवी, तुम इसको सेंड कर सकते हो मुझे पता है तुम बहुत ही बिलेव हो इतने कमजो नहीं हो सकते हो जो किसी की जान बचा सकता है वो इतने कमजो नहीं हो सकता है न जनको ने कहा तियांग तुम बहुत ही रूट बन रहे हो तुमने तो कहा कि तुम इतनी रूट नहीं बनोगे त्याग ने कहा जंकुग इस बाय में कुछ नहीं कह सकता हो, आप तो मुझे रूट बनना ही होगा उसके बाद त्याग फिर से शुरू हो गया था धोरी देर बाद जंकुग का त्याग एक दुसी के बाहों में टाइटली पकर के लिटा हुआ था तियांग जनकुक की फुरेट पे किसका थे कहा चैयन से सोजाओ अब मैं तुम्हें पेशन ही करूंगा जनकुक ने कहा तुम्हारा शुक्रिया तुम मुझे इतनी पेशन काने के बाद आप ही बाद बोल रहे हो तियांग ने कहा बस भी करो मैं तुमसे बहुत प्यार काता हूँ क्या ही काफी है जनकुक ने मुस्करा थे कहा हाई काफी है तुम्हारा प्यार में लिए बहुत ज़ाता है और मैं बहुत खुशू तुम्हारे साथ तियांग तियांग I really love you तियांग ने कहा जनकुक I love you too उसके बाद तियांग उसकी फुटेट पे किसका थे उसको हग करते सोचाता है तो गैस एही पर ही दियान करता हो I hope कि आप लोग को पसंद रहा हो अगर पसंद रहा हो तो लाइफ कोमेंट शेयर का देना सब्सक्रेब का देना तेंक्यू सुमट बबाठी क्यार